नमस्कार में पिंटु शिंग यादो आप सभी का स्वागत करते हैं टेक्निकल दुनिया में दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया हूँ कि आए दिन जो है आप यूटूब पर काम करते हैं तो तमाम तरीके की चीजी आपको यूटूब पर करना पड़ता है खास करके जब स्वागत करते हैं तो आपकी चैनल को Aroundταν क genome की अप्लाई करना पड़ता है मौनिटाजिशन के लिए मौनिटाजिशन अप्लाई करने के बाद जब आपके spr zweiten दो का मेल आता है उसको जब आप खरते हैं तो आपके घर पर आपको पहले बता था कि किस तरीके से आप गूगल आ आइडेंटिटी वेरिफिकेशन हो गया तो आप फिर Google अड्रेस्ट वेरिफिकेशन के लिए क्या करना है उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो बदाता हो देने करते हैं चले एक कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं यहां पर गूगल आइडेंटिटी वेरिफिकेशन मैं वेरिफाइड कर लिया था क्या रहा है कि और इस तारी को देख सकते हैं कि तीन दिन पहले 12 बच कर 30 मिनट पर सुचिए 12 बच कर 30 मिनट पर रात में यह आया अपडेट जब मैं गूगल आइडेंटिप वेरिफिकेशन किया था यहां पर आप देख सकते हैं कि एक और मेल आया है गूगल एडेंस वेरिफाइड पेमेंट एडेंस और यह जो है यहां पर लिग सब्सक्राइब को आपको यहां पर सकते हैं यहां पर जाने के बाद आपको क्या करना है कि वेरिफाइड यहां पर आपके लिग करते हैं तो आपका डिरेकली जो है वो रेड्राइक करता है आपका Google Adsense पे और जो आपका पीन आएगा जो लेटर जाएगा वहाँ पे आपको क्या करना है कि verify address करके यहाँ पे आपको जो है पिन डाल देना है ठीक है यहाँ पे जो पिन आएगा छे दिजिट का यहाँ पिन डाल के तो दोस्तों देखा आपने अगर आपने Google Identity Verification कोई भी डकुमेंट जो जो आपर required है अगर उस डकुमेंट से कर देते हैं उसके 24-44 गंडे के अंदर आपको एक mail आता है और mail पे लिखावता है कि आपको Google Address Verification के लिए जो पिन है वो आपके address पर भेज दिया गया है address पर आप अपने Google AdSense account में डालकर address verify कर सकते हैं इसके बाद आपको कुछ नहीं करना होता है you have to earn $100 and after that you have to fill your bank account उसके बाद जो है आप पैसे लिकाना जो है शुरू कर देते हैं तो कोछिस तरीके का अपडिशन होता है जानना जरूरी होता है क्योंकि अगर आप Google Identity Verification नहीं करते हैं address verification नहीं करते हैं तब तक जो है आपके पैसे account में नहीं आते हैं भले ही आपको बताना चाहिए तो आपको Google Identity Verification के बाद डारेक्ली आपको कुछ नहीं करना है बस mail चेक करते रहना है और फिर उसके according to timing होगी आप जाकर post office में चेक करते रहे पीना है फिर डाली और अपने Google अगर अधिस verification को जरूर खाने तो अप्डेट था कैसा लागा अप्डेट कमेंट बॉक्स माता है एक और ऐसे इंटरस्टिंग वीडियोज की नामारी चैनल याने की चेक्निकल दुनिया पेंटो को सुब्सक्राइब कर दूए रहेगा थैंद बाद